भाई तुमको यहां से निकाल दिया जाएगा तुम्हारा अधिकार छीन लिया जाएगा इस तरह की बाते फैला के लोगों में अविश्वास पैदा करके और उन्हें डराने धमकाने का काम कर रहे जो ठीक नहीं है मुझे हूँ और जानने की कोशिश करता हूँ उससे मैंने यही जाना है कि यह जो नागरिकता संसोधन बिल आया है वो भारत के किसी भी नागरिक के हक अधिकार को छीनने का काम नहीं करेगा और नहीं किसी को दिक्कत लाएगी कुछ लोग है जो राजनीती बस लोगों में गलत मैसेज भेज के उनको भड़का रहे हैं उनको गुमर ह rookie life लेकार जो ठीक नहीं मुझे कि लगता है जो सच है वो लोगों को जानना चाहिए मैं भारत का नागरिक हो मैं कोशिश करता हो कि मैं जानों समझंगी क्या है वैसे हर नागरिक का रहा ब्रकता पहले समझो उसको जानों कि यह जो बिलाए उससे आपका कुछ कुछ नुक किस तरह आपको लग रहा है मतलब मौहल बिग बॉस का और सबस्क्राइब बात है कि आप गए था इतना सुकून से वहां पर कैसे मतलब रहते थे रहते थे रहते हैं कि अगर आप सच में हवे में नहीं है तो आप कहीं भी बहुत आराम से रह सकते हैं तो मुझे लगदा पर नेचर वह रहे हैं उन्होंने असा कोई काम नहीं किया कि जिससे वह कुछ और बनने की कोशिश करें तो मुझे लगता है कि वह जो फॉर्मेट है बिग बॉस का उस फॉर्मेट में जिस तरह का इंटरटेन्मेंट निकल के आना चाहिए उसके लिए वहां लड़ाई करन हैं तो कर लीजिये हाँ कि हमको से कुछ नहीं लेना देना है हम चुप रहेंगे तो इस तरह के लोगों के लिए वोको नहीं है अरक습니다 जबाद कर रहा है तो आप उसका जबाब दो अभी बोस में था मुझे अपने हिसाब से उन्होंने खराफ कर दिया उनको टास्क मिला था कि आप आप नास्ते को खराफ कर दिया और मुझे मालूम नहीं है मेरे टेबल पे आया मैंने अपना खाया थोड़ा नमकीन लगा थोड़ा तीखा लगा मैंने खा लिया खतम किया और वसी भी वहां से देख रही है कि कैसे खा गया तो पूरा मिर्ची नमक इस तो कुछ बोला ही नहीं बिग बोस भी सोच रहे कि तो पूरा खा लिया कुछ तो बात इतनी सी है कि आप जब आपका वो नेचर ही नहीं है कि आप घर में चिलाते तो आप बहर कैसे चिला होगे तो हम इसलिए वहां पर उस तरह से थे तो भी थे और जो लोग उस फॉर्मेट में इंटर्टेन करना जानते हैं कि भाई हम क्या है उससे मतलब नहीं है यह नहां पर क्या करना है उस हिसाब से जो लोग करते हैं वो इंटर्टेन कर रहे हैं और लोगों को मजा रहा है मैं खुद भी देखता हूं मुझे भी मज़ा आता है